बॉलीवुड वाले चूतिया हैं, बॉलीवुड को bycott करो, बॉलीवुड को भगाओ, बॉलीवुड के सारे एक्टर भगोड़े हैं, रीमेक है, कॉपी पेस्ट है, चीटिंग खोड़ है और क्या क्या सुनूं मैं अपनी कमेंट में। बॉलीवुड वालों तुमको शर्म नहीं आ रही, हर एक चीज़ का रीमेक करने पे तुले हुए हो। यहाँ तक कि शाहरुख खान ने तो अपना पूरा जीवन ही रीमेक कर करके बिता दिया है। हालांकि अब ऑडियंस समझदार हो चुकी है तो उनको मालूम पड़ा कि रीमेक का मतलब क्या होता है। आपको बता दें यार कि बॉलीवुड का एक टाइम पे नाम चलता था, हम साथ साथ हैं, हम आपके हैं कौन, शोले, गदर, अरे यार क्या फिल्में थी वो। अब तुम्हारा जोश कहाँ गया, ठंडा पड़ गया क्या? साउथ वालों के पास कंटेंट कहाँ से आ रहा है? सबसे बड़ा रीज़न उनके जो डायरेक्टर हैं वो शुरू से लेकर अंत तक काफ़ी रिसर्च करते हैं। एक स्टोरी को लिखने के अंदर ही लगभग दो दो साल लगा देते हैं। एस एस राजामौली को देखो, कौन सा कैरेक्टर नहीं है जिसको मेन लीड में उन्होंने नहीं रखा हो। ऐसा कभी आपने सुना है कि बॉलीवुड की कोई सी फिल्म में किसी कैरेक्टर को मेन लीड में रखा गया हो? सिर्फ एक ही कैरेक्टर मेन लीड में रहता है, वो है हीरो, और अगर उसके अलावा कोई दूसरा दिखाया जाए तो विलन, दो ही रहते हैं। पर साउथ की हर एक फिल्म के अंदर हर एक कैरेक्टर को काफ़ी ज़रूरी किरदार दिया जाता है। फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक फाड़ देने वाला होता है। फिल्म की स्टोरी, ऑडियंस, कॉमेडी, ट्रेजेडी हर एक लेवल की होती है जो कि ऑडियंस देखना पसंद करती है। आप एक रद्दी मूवी को उठा लो और बॉलीवुड की शानदार मूवी को उठा लो, आपको साउथ की रद्दी मूवी भी बॉलीवुड की शानदार मूवी से कहीं ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब दोस्तों आपको एक सबसे बड़ा उदाहरण देता हूँ, सत्यमेव जयते टू। अबे टट्टी पिक्चर थी, टट्टी, हमारे भारत का नाम बदनाम कर दिया सत्यमेव जयते टू को रिलीज करके। दूसरी बेकार फिल्म बच्चन पांडे। दोस्तों कॉपी करने के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है, वो बोलते हैं ना टीचर और कि नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है, ऐसा ही कुछ इस फिल्म के अंदर भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जिगर ठंडा की इन्होंने रीमेक करी और वो भी इतनी बेकार करी, कई सारे सीन तो काट ही दिए, करना थी तो पूरी करना थी ना भाई, इतनी भी क्यों करी। मैं क्या बोलूँ, अब बॉलीवुड में इतनी सारी रीमेक फिल्में बनाई जाती है, बाकी दिमाग थोड़ा सा भी नहीं लगाया जाता, जो टैलेंट है उसको मौका नहीं दिया जाता। इसलिए ही तो हम सभी के बीच में बॉलीवुड वाले काफ़ी ज़्यादा डाउनफॉल होते जा रहे हैं। जितने में मूवी बनती है उतनी इनकी फ़ीस है। और दोस्तों साउथ फिल्म इंडस्ट्री में जितनी हीरोज़ की फ़ीस है, यानी कि सत्तर से अस्सी करोड़ में बेहतरीन फिल्में बनकर तैयार हो जाती है, उसका बेहतरीन सबूत पहली फिल्म बाहुबली, बजट कितना था? दो सौ करोड़ के समथिंग, कमाया कितना था? बेहतरीन। बाहुबली टू कितने में बनी? ढाई सौ करोड़ रुपए के समथिंग, और कमाया कितना? हिंदी वर्जन में पाँच सौ ग्यारह करोड़ रुपए। उसके बाद में नाम आता है फिल्म के जी एफ चैप्टर वन का। फिल्म का बजट कितना था? सत्तर से अस्सी करोड़ रुपए, कमाया कितना वर्ल्ड वाइडली? साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए। इतना तो भारत की बॉलीवुड की फिल्मों का बजट ही होता है। उसके बाद में एस शंकर की फिल्म रोबोट टू पॉइंट ओ, लगता है कि बंदे ने पैसा लगाया, बॉलीवुड में लगता है? नहीं लगता है। उसके बाद में बात करी जाए के जी एफ चैप्टर टू की, सौ से डेढ़ सौ करोड़ बजट है भाई, और लिख के ले लो एक हज़ार करोड़, पंद्रह सौ करोड़ फिल्म हंसते हंसते कमाएगी। तो यार इन सब चीज़ों को देखकर बॉलीवुड वालों, चुल्लू भर पानी भी तुम्हारे लिए बहुत है, है ना, एक बूंद है ना, उसको पी के मर जाओ तुम सब, क्योंकि उतना ही है हमारे पास। ज़्यादा पानी बर्बाद करेंगे तो और भारत को दुख होगा कि कौन से चूते और के ऊपर पानी बर्बाद कर दिया। आपको मेरी बात बुरी लगी हो भाई तो गाली देना कमेंट में, और साथ ही साथ में अगर अच्छी लगी हो तो प्यार देना कमेंट में, और लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, वंदे मातरम।